देखो NIOS ने OBE Prospectus को रिलीज़ कर दिया है 2022-2023 सेशन का। तो आप सबसे पहले ये जान लो कि प्रोस्पेक्टस में होता क्या है। तो देखो प्रोस्पेक्टस में आपको एडमिशन कैसे लेना है, डॉक्यूमेंट क्या लगेगी और फ़ीस कितनी लगेगी, ये सब होता है। और इससे अतिरिक्त आपको बहुत कुछ मिलेगा इसमें। तो सबसे पहले जो इसमें मैंने आपको शुरुआत में कुछ टॉपिक बताया कि एडमिशन आपको कैसे लेना है, फ़ीस कितनी लगेगी और डॉक्यूमेंट कौन कौन सा यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा एडमिशन के टाइम, इस पर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर मैं आपको, हालांकि मैं प्रोस्पेक्टस जो डाउनलोड करने का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उसे मतलब क्लिक करके सीधा आप चले जाओगे डाउनलोड ऑप्शन पे और डाउनलोड कर लोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे एडमिशन, ऑनलाइन एडमिशन प्रोसेस में यहाँ पर आपको सबसे पहले एक बात का ध्यान रखना है कि जो भी मैं आपको बता रहा हूँ उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनना है, ठीक है। और ऑब्जर्व भी करना है आपको, ये नहीं कि मतलब सुना और निकाल दिया। अगर आप एडमिशन ले रहे हो तो इस वीडियो को पहले आप ध्यान से देख लेना। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, देखो OBE आपको पता ही है क्या है, ओपन बेसिक एजुकेशन। ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने पहली क्लास से लेकर आठवीं तक क्लास तक की जो एजुकेशन है वो नहीं ली है किसी भी रीज़न से, तो ये तो आपको पता ही है। अब यहाँ पर तीन सेक्शन बने पड़े हैं और उनकी जो एज है वो लिमिट भी यहाँ पर दिया गया है। तो आप तीन सेक्शन के बारे में भी जानते हो, A section, B section, C section, ठीक है। ए सेक्शन में पहली क्लास से तीसरी क्लास तक के बच्चे आते हैं, उनके लिए जो यह रखी गई है वो सात साल कम से कम रखी गई है, ठीक है। बी सेक्शन में चौथी से लेकर छठी तक के बच्चे आते हैं, इसमें नौ साल जो है, नौ साल का बच्चा होना चाहिए एडमिशन के लिए, ठीक है। और सी सेक्शन में सातवीं से आठवीं क्लास के बच्चे आते हैं और इसमें एज जो रखी गई है वो बारह साल रखी गई है कम से कम। इस बात को आप ध्यान से सुनते रहना, जब आप अप्लाई करोगे तो ये बात आपको बहुत काम आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप डेट देख पा रहे होंगे कि लास्ट डेट आपको मैंने बताया ही है कि पंद्रह सितंबर तक OBE का एडमिशन चलेगा। और यहाँ पर आप देखोगे इसेंशियल डॉक्यूमेंट, यानी कि जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है वो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। बर्थ सर्टिफिकेट आप अपलोड कर सकते हो और यहाँ पर passbook, passport issued by government of India, original transfer certificate, school leaving certificate. हालांकि मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर ये एडमिशन का प्रोसेस दिया गया है और यहाँ पर आपको ये फ़ीस दी गई है। फ़ीस में आप देख पा रहे होंगे कि ए लेवल के एडमिशन के लिए जब आप अप्लाई करोगे तो आपको तीन सौ रुपये पर लर्नर पे करना पड़ेगा, ये एडमिशन फ़ीस है। और बी लेवल के लिए करोगे तो पाँच सौ रुपये करना पड़ेगा, सी लेवल के लिए करोगे तो आपको आठ सौ रुपये पे करना पड़ेगा। यहाँ पर कैटेगरी के बारे में कुछ बताया नहीं गया है, तो अगर आप कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करोगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा जो भी रिलैक्सेशन मिलना होगा, तो आप इस बात का ध्यान रखना। और डॉक्यूमेंट में मैं आपको बता दूं कि डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या लगेगा। तो देखो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट में एक तो आपको बर्थ प्रूफ देना ही होगा। अब बर्थ प्रूफ में यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिले पड़े हैं। बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हो, पासपोर्ट दे सकते हो, और ओरिजिनल ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट अगर आप कहीं पढ़ते थे तो वहाँ से आप निकलवा लेना। जैसे कि स्कूल में बहुत बच्चे पढ़ रहे होते हैं और छोड़ देते हैं स्कूल को, तो स्कूल से आप जाके बोलोगे ना कि मुझे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट चाहिए तो वो निकाल के आपको दे देंगे। तो वो भी निकलवा के आप बर्थ सर्टिफिकेट के प्रूफ में लगा सकते हो। यहाँ पर चौथा आधार कार्ड है। आधार कार्ड भी आप मतलब आधार कार्ड जो है उससे बर्थ सर्टिफिकेट के थ्रू आप दे सकते हो। और प्रूफ ऑफ रेजिडेंस में, प्रूफ ऑफ रेजिडेंस में वही होता है कि आधार कार्ड दे सकते हो, रेंट एग्रीमेंट दे सकते हो, है ना, और भी मतलब एक दो होते हैं तो वो भी आप दे सकते हो। और यहाँ पर अदर डॉक्यूमेंट में यहाँ पर आप देखोगे कि आपको एक सिग्नेचर तो चाहिए ही होगा एडमिशन के लिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी चाहिए होगा, और आपको अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो उसका सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। और यहाँ पर एक चीज़ और आप देख लो कि यहाँ पर एजुकेशन की जो क्वालिफ़िकेशन मांगी गई है वो ज़ीरो मानी मांगी गई है, यानी कि आप बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं हो तो भी आप एडमिशन ले सकते हो। मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बता दिया है कि ये पहली क्लास से आठवीं क्लास के बच्चों के लिए है, या ज़्यादा जिनकी एज हो गई है वो भी कर सकते हैं, जिन्होंने नहीं करा है पढ़ाई पहली क्लास से लेकर आठवीं क्लास तक का। तो ये बात आप ध्यान रखना। सब्जेक्ट में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि सब्जेक्ट में आपको कुछ कॉमन सब्जेक्ट जो लेने ही होंगे, जैसे कि ए एंड बी सेक्शन में, ए और बी लेवल में, अब मैं सेक्शन आपको बोलूँ तो लेवल समझना आप, तो ए और बी सेक्शन में आप देखोगे तो वन लैंग्वेज सब्जेक्ट लेने होंगे, लैंग्वेज के सारे सब्जेक्ट दिए गए हैं। टू अकेडमिक सब्जेक्ट लेने होंगे, अकेडमिक सब्जेक्ट आपको वही होते हैं जो डिसिप्लिन सब्जेक्ट होते हैं, जो आपको पढ़ना ही होता है, ठीक है। और वन प्री वोकेशनल सब्जेक्ट लेने होंगे, एक वोकेशनल सब्जेक्ट होता है ना, उस तरीके का आपको एक सब्जेक्ट लेना होगा, ठीक है। तो टोटल जो होते हैं वो चार होते हैं, और चार में ही आपको तीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है, सत्तर नंबर का, ओ सॉरी, तीस नंबर का थ्योरी होता है, सत्तर नंबर का प्रैक्टिकल होता है। सी लेवल में, सी लेवल के लिए जब अप्लाई करोगे आप तो उसमें एक लैंग्वेज सब्जेक्ट लेना होगा, तीन अकेडमिक सब्जेक्ट लेना होगा। अकेडमिक मतलब आपको पता ही है कि जो पढ़ना ही है आपको लेना ही पड़ेगा, और एक वोकेशनल लेना पड़ेगा। इस तरीके से जो है आपके सब्जेक्ट होते हैं पाँच, ठीक है। तो इसी तरीके से आप जान सकते हो। इसको मैं स्क्रीन पर भी दे रखा हूँ, जो जो मैं आपको बोल रहा हूँ वो स्क्रीन पर भी दे दिया हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो सब्जेक्ट का लिस्ट यहाँ पर आप देख लेना, ये देख रहे हो, ये सब्जेक्ट दिया गया है। लैंग्वेज सब्जेक्ट में हिंदी है, इंग्लिश है, बंगाली है, मराठी है, तेलुगु है। लिस्ट को आप चेक कर सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। हालांकि मैंने आपको वो दे ही दिया है कि प्रोस्पेक्टस को आपको कैसे डाउनलोड करना है। यहाँ पर आप देखोगे दो अकेडमिक सब्जेक्ट, जैसे कि एनवायरमेंटल साइंस है, मैथमेटिक्स है, सोशल साइंस है, साइंस है, बेसिक कंप्यूटर स्किल्स है, वेड़ा है, विजाना है और योगा है।
और प्री वोकेशनल सब्जेक्ट में यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे cutting, tailoring and dress making, beauty culture, food processing, toy making, painting, bee keeping, art and craft, furniture making, ये सब दिए गए हैं। तो सब्जेक्ट का आपको सिलेक्शन इसी के अकॉर्डिंग करना है। जब आप एडमिशन करोगे तो लैंग्वेज सब्जेक्ट आपको ये मिलेंगे, ठीक है। उसी तरीके से एकेडमिक सब्जेक्ट ये मिलेंगे, उसी तरीके से आपको वोकेशनल सब्जेक्ट जो है ये मिलेंगे। इसी में से आपको एक सब्जेक्ट कोई चुनना होगा, या जिसमें दो चुनना है उसमें दो चुनना होगा, या जिसमें तीन चुनना है उसमें आपको तीन चूज़ करना पड़ेगा। तो इसी तरीके से आप एडमिशन ले सकते हो। एडमिशन की फ़ीस आपको मैंने बता दी है, ठीक है। और अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत है, परेशानी है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, अब मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई दे दूँगा। और ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप नए हो तो। वीडियो अगर थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगती है तो लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।